सो एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि हमें एक सुनसान शहर का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं कि किसी एक बंदे को कुछ बुरे लोगों ने घेर लिया है, जहाँ पे एक बंदा उससे कह रहा होता है, वो जिंगे तुम्हारा अस्तित्व इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि कोई तुम्हारे लिए अपनी जान देने को तैयार है, लेकिन अफसोस की बात है आज तुम मरने वाले हो, आज यहीं पर हम लोग तुम्हें मार डालेंगे। तो ये सुनते हुए वो जो हमारा मेन कैरेक्टर होता है वूजिंग, वो अपनी बहन को नीचे रख देता है और खड़े होते हुए से कह रहा होता है, तुम लोगों ने मेरी बहन को मार डाला है, लेकिन अब तुम लोग मेरे हाथों से नहीं बचोगे। मैं चाहता हूँ कि तुम लोग अपना कर्ज अपने खून से चुकाओगे, अब तुम लोगों की मौत होने वाली है। तो ये सुनते हुए वो जो दूसरा बंदा होता है जो कि काफी ज्यादा बदसूरत यानी कि वो मॉन्स्टर जैसा होता है, वो उससे कह रहा होता है, वो तुम वास्तव में काफी ज्यादा बड़ी बड़ी बातें करते हो, लेकिन अभी तुम अपने आप को देखो, तुम अकेले हो और हम लोग बहुत लोग हैं, हम तुम्हें मार डालेंगे। तभी अचानक से उसके मुंह पे एक पंच पड़ता है जो कि वो उसे मारता है, जो कि देखते हुए उसके सारे के सारे बंदे काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं। उसके एक पंच की वजह से वो जो बंदा होता है वो काफी ज्यादा घायल हो जाता है, जो कि देखते हुए वो सारे के सारे बंदे आपस में एक जगह हो जाते हैं और कहने लगते हैं, एक जगह हो जाओ और एक साथ हमला करो, और वो सभी एक साथ वो पर हमला करते हैं। लेकिन ये सब देखते हुए वो कह रहा होता है, अब तुम लोग बाहर में जाओ, और ये कहते ही वो अपनी एनर्जी को अनलीश करता है जिसकी पावर काफी ज्यादा होती है, और उसकी वजह से वो सारे के सारे लोग काफी ज्यादा दूर जाके गिरते हैं और वहाँ पे एक बड़ा सा ब्लास्ट होता है जिसकी वजह से वो जो सारे के सारे लोग होते हैं वो काफी ज्यादा घायल हो जाते हैं। तभी अचानक से जो वो होता है उसे चक्कर आने लगते हैं। वो अपने मन में कह रहा होता है, अरे नहीं, अब ये क्या हो रहा है, इस पूरे समय से मैं अपनी ट्रू क्यू आई का यूज कर रहा था और मैंने वास्तव में बहुत ही ज्यादा यूज कर लिया है, लगता है अब मेरा बॉडी मेरे साथ नहीं देगा, लगता है अब मैं मरने वाला हूँ। और ये कहते हुए नीचे गिर जाता है और अपने मन में कह रहा होता है, सिस्टर अनएक्सपेक्टेडली मैं वो जिंगई, पुराने जमाने का नौजवान एंशिएंट मार्शल आर्टिस्ट, मुझे नहीं पता था कि मेरा अंत इस तरह होगा, मैं ऐसे मरने वाला हूँ, लेकिन मैं सच में काफी ज्यादा दुखी हूँ कि मैं तुम्हें नहीं बचा पाया। और हम देखते हैं कि उसकी जो स्पिरिट होती है वो दूसरे यूनिवर्स में जाती है और मल्टीवर्स ट्रैवल करते हुए एक दूसरे अर्थ में आ जाती है, जहाँ पे वो स्पिरिट एक शहर में जाती है जिस शहर का नाम यानी कि जिस देश का नाम बायुई कंट्री होती है, और वो स्पिरिट जाते हुए किसी व्यक्ति के अंदर घुस जाती है। तभी हम देखते हैं कि वो को कोई बुला रहा होता है और वो कह रहा होता है, वो शुआंग आखिर तुम्हें क्या हो गया है, वो शुआंग जागो, ये तुम क्या कर रहे हो। और ये कहते हुए वो रो रही होती है। तभी वो की आंख खुलती है और वो देखता है कि वो दूसरी जगह में है, जो कि देखते हुए वो काफी ज्यादा हैरान होता है। वो अपने सामने देखता है कि वहाँ पे जो इस दुनिया वाला वुशुंग होता है उसकी बहन होती है, लेकिन वो अपनी बहन के बारे में बात कर रहा होता है और चिल्लाता है बहन कह के। तो ये सुनते हुए वो जो उसकी बहन होती है यानी कि वुशुआंग की बहन होती है, वो उससे कह रही होती है, वुशुआंग आखिर तुम्हें क्या हो गया है। और ये कहते हुए वो उसे गले लगा लेती है और रोते हुए कह रही होती है, वुशुआंग आखिर तुम जाग गए हो, क्या तुम जानते हो कि मैं तुम्हारे बारे में कितना चिंता कर रही थी। बाकी लोग कह रहे थे कि तुम किसी ढू में मारे गए थे, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता था। मैंने डॉक्टर से भी बहुत पूछा था, लेकिन उन्होंने कहा था कि तुम्हारे बचने का कोई भी चांस नहीं है, लेकिन फिर भी तुम बच गए, मैं काफी ज्यादा खुश हूँ। तो उसकी बातें सुनते हुए वो को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता है और वो अपने मन में कह रहा होता है, आखिर ये लड़की कौन है और ये मुझे अचानक से क्यों पकड़ रही है और ये किस बारे में बात कर रही है? क्या मैंने कोई डुओ किया था और क्या मेरा नाम वुशुंग है? मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। और ये कहते हुए अपने हाथों को देखता है जो कि काफी ज्यादा छोटे होते हैं, जो कि देखते हुए वो अपने मन में कह रहा होता है अरे मेरे हाथ ये इतने छोटे कैसे हो गए और ये कौन सी जगह है, लेकिन मेरी सिस्टर आखिर वो कहाँ है? और ये कहता है वो उस लड़की से कह रहा होता है हे मेरी सिस्टर आखिर वो कहाँ है? तो ये सुनते हुए वो जो लड़की होती है वो उससे कह रही होती है हे वुशुआंग तुम्हें क्या हो गया है, क्या तुम अपनी सिस्टर को नहीं पहचानते? तो ये सुनते हुए वो जो वू यानी कि वुशुआंग जो भी कहो वो उसे कह रहा होता है क्या तुम तुम कौन हो? और वो उसे देखते हुए अपने मन में कह रहा होता है ये सत्रह या अठारह साल की एक छोटी सी लड़की है, वो लगभग मेरी बहन की तरह ही दिखती है। तभी वो जो लड़की होती है वो वुशुआंग से कह रही होती है वुशुआंग क्या तुम ठीक हो, आखिर तुम्हारे साथ क्या हुआ है, क्या तुम्हें अभी भी चोट लगी है? लेकिन वुशुआंग वो अपने मन में सोच रहा होता है और कह रहा होता है अगर मैं पास्ट के बारे में याद करूं तो उस समय मुझे ट्रू क्यू आई ने बैकलैश किया था, इसलिए मुझे वहां पे मर जाना चाहिए था, लेकिन मैं यहाँ पे जिंदा कैसे हूँ और ये मैं कहाँ आ गया हूँ? और ऐसे ही वो शीशे में देखता है कि जहाँ पे उसका शक्ल वो बदल गया है, वो एक बच्चा हो गया है, जो कि देखते हुए वो अपने मन में कह रहा होता है आखिर ये मैं कौन हूँ, क्या ये मैं हूँ, मैं तो एक बच्चा बन गया, आखिर ऐसा कैसे हुआ? और ये कहते हैं उसके सर में काफी ज्यादा दर्द हो रहा होता है, उसे कुछ फ्लैशबैक आ रहे होते हैं, जो कि देखते हुए वो अपने मन में कह रहा होता है आखिर ये कौन सी यादें हैं, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। और दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि इसकी जो यादें होती है ये वो झिंगे की नहीं बल्कि वू शेंग की होती है, मतलब कि वू झिंगे को वू शेंग की यादें कुछ कुछ याद आ रही होती है, जहाँ पे वो जो लाल वाला वाला आदमी होता है वो उसके पिताजी होते हैं और ये जो लाल वाला वाली लड़की होती है वो उसकी बहन होती है। उसी के साथ साथ उसे कुछ याद आ रहा होता है जहाँ पे कुछ लड़के उसे बुली कर रहे होते हैं, वो उससे कह रहा होता है कि इन वुशुआंग तुम्हें मेरे लिए मरना होगा। और ये कहता है वो जो लड़का होता है वो वुशुआंग को मार रहा होता है, जो कि देखते हुए वुशुआंग अपने मन में कह रहा होता है झांग जंग नाम का ये लड़का ये वास्तव में बहुत ज्यादा धोखेबाज है, इसने मुझे बहुत ज्यादा धोखा दिया, लेकिन अब ये क्या हो रहा है मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। क्या ऐसा तो नहीं कि मैं किसी दूसरी दुनिया में आ गया हूँ और ये जो बच्चे के रूप में वुशुंग है क्या ये मैं ही हूँ? तभी वो लड़की उससे कह रही होती है वुशुंग तुम्हें क्या हो गया है, तुम काफी ज्यादा अजीब सी हरकत कर रहे हो, तुम मुझे डराओ मत। तो वुशुंग उससे कह रहा होता है हाँ मैं भी ठीक हूँ, लेकिन मेरा घाव अभी भी दर्द कर रहा है। और वो अपने मन में कह रहा होता है और अब मेरे पिता वो कौन है, पिछले जन्म में मैं अपने माँ बाप के बिना बड़ा हुआ था, लेकिन इस बार इस बार मेरे पिताजी कौन है? और ये कहता है वो उस लड़की से कह रहा होता है सिस्टर आखिर हमारे पिताजी कहाँ पे हैं? तो ये सुनते हुए वो लड़की कह रही होती है पिताजी वो कुछ करने के लिए गए हैं। तो ये सुनते हुए वो कह रहा होता है आखिर वो कहाँ गए हैं? तो वो लड़की कह रही होती है वो शुआंग तुम ये बातें मत पूछिए, तुम अपने स्वास्थ्य पर ध्यान दो, हमारे किन फैमिली का फ्यूचर तुम्हारे द्वारा किया जाना है, तुम ही हमारे किन फैमिली के भविष्य हो, इसलिए तुम्हें अपनी केयर करनी होगी और जल्दी जल्दी ठीक होना होगा। तो ये सुनते हुए वो शुआंग से कह रहा होता है सिस्टर मुझे ईमानदारी से बताओ क्या पिताजी झांग फैमिली को खोजने के लिए गाँव में गए हैं? ये सुनते हुए उसकी बहन थोड़ी घबरा जाती है और उसे कह रही होती है नहीं, डैड ने सिर्फ इतना कहा है कि वो बाहर जा रहे हैं, ये नहीं बताया कि वो कहाँ पर जा रहे हैं। तो ये सुनते हुए वुशुआंग अपने मन में कह रहा होता है झांग फैमिली ये वो फैमिली है जहाँ पे झांग जियान लूजियांग कंट्री में एक फेमस फैमिली था जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट था। मजबूत स्ट्रेंथ और डीप बैकग्राउंड के साथ साथ गरीब किन फैमिली उससे कम्पीट नहीं कर सकता। और यह कहते हैं वो सिस्टर से कह रहा होता है, सिस्टर वैसे मैं मरा नहीं हूँ तो इसलिए तुम पिताजी को जाओ और बुलाओ। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो वुशोंग के डैड होते हैं वो कहीं मार्केट में जा रहे होते हैं और उसके हाथों में हथियार होता है, जो कि देखते हुए वहाँ पे सभी लोग आपस में कह रहे होते हैं, हे देखो क्या ये किन फैमिली का मुखिया है और इसने अपने हाथों में हथियार क्यों पकड़ा है। तो दूसरा बंदा कह रहा होता है, क्या तुमने सुना नहीं, वुटोंग अकेडमी में यंग मास्टर किन डुओ में यंग मास्टर झांग के द्वारा मार दिया गया और वो किन फैमिली का एकमात्र वारिस था। लगता है ये बदला लेने के लिए जा रहा है। और हम देखते हैं कि जो वुशुआंग का डैड होता है वो काफी ज्यादा गुस्से में होते हैं और वो आगे बढ़ रहे होते हैं कि तभी पीछे से वुशुआंग की सिस्टर आ जाती है और चिल्लाते हुए कह रही होती है, डैडी। तो ये सुनते हुए वुशुआंग के डैडी कह रहे होते हैं, हे जिलर तुम यहाँ पे क्यों हो और क्या मैंने तुम्हें घर पे रहने के लिए नहीं कहा था, तुम वहां से यहाँ पे क्यों आ गई। तो ये सुनते हुए जिलर उससे कह रही होती है, डैडी आखिरकार मैंने आपको ढूंढ लिया है, मेरा भाई वो वो अभी मरा नहीं है, वो जिंदा है। तो ये सुनते हुए उसके जो डैडी होते हैं वो काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं और कह रहे होते हैं, क्या वुशुआंग अभी जिंदा है। और ये कहता है जो वुशुआंग के डैड होते हैं वो बहुत ही तेजी से भागते भागते वुशुआंग के पास जा रहे होते हैं, जो कि देखते हुए जिलर कह रही होती है, पिताजी मेरे लिए रुको मैं भी आ रही हूँ। और ये कहते ही वो भी उसके पीछे पीछे जा रहे होते हैं। तो दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वुशुआंग एक जगह बैठा हुआ होता है और अपने मन में कह रहा होता है, ऐसा लगता है कि मैं वास्तव में पार कर गया, अब मेरी ये लाइफ मुझे अच्छे से गुजारनी होगी। तभी वहाँ पे वुशुआंग के डैड आ जाते हैं और उससे कह रहे होते हैं, वुशुआंग। उसे देखते हुए वुशुआंग काफी ज्यादा हैरान होता है और पीछे देखते हुए अपने मन में कह रहा होता है कि इन वुशुआंग के डैड किन लीशियान, ऐसी फीलिंग मुझे अपनी लाइफ में कभी भी नहीं मिली, मुझे कभी भी पिता का प्यार नहीं मिला। और हम देखते हैं कि किंग लीशियांग वुशुआंग के सर पे हाथ रखते हैं और उसे देख रहे होते हैं, जो कि देखते हुए वुशुआंग अपने मन में कह रहा होता है, आखिर ये फीलिंग कैसी है, लगता है मेरे दिल को सुकून मिल रही है। तभी किन लीशियांग वुशुआंग से कह रहे होते हैं, क्या झांग फैमिली के दूसरे बच्चों ने तुम्हें उसे लड़ने के लिए मजबूर किया था, तुम मुझे सच सच बताओ और हम निश्चित रूप से इसका न्याय करेंगे। तो वुशुआंग अपने मन में कह रहा होता है कि इन वुशुआंग को किस तरह धमकाया था, ये सब मेरी यादें में है, लेकिन मैं उसका पीछा नहीं करने जा रहा हूँ, मुझे इसके पीछे नहीं पड़ना है। और वुशुआंग कुछ भी नहीं कह रहा होता है। तो उसे देखते हुए जो किन लीशियांग होता है वो उससे कह रहा होता है, वुशुआंग तुम सही हो, चलो आगे देखो, अब से तुम इस वुटोंग अकेडमी में कभी भी मत जाना, कल से तुम पूरी तरीके से मार्शल आर्ट का प्रैक्टिस करोगे, वो भी घर पे। मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि हमारे किन फैमिली के पूर्वजों से विरासत में मिली मार्शल आर्ट एक सच्चे मार्शल आर्टिस्ट को तैयार नहीं कर सकती। हमारे किन पूर्वज वो शक्तिशाली और अमीर हुआ करते थे, लेकिन अब हमारे परिवार वो सड़क के बीच में है, हमें ऐसा तो नहीं होना चाहिए था। तभी वहाँ पे जिटोंग भी आ जाती है और कह रही होती है, हे वुशुआंग, अगर तुम उस वुटोंग अकेडमी में वहाँ पे जाते हो तो फिर से वो लोग तुम्हें धमकाएंगे, तो इसलिए तुम्हारे यहाँ पे रहना बेहतर होगा। तो उन लोगों की बातें सुनते हुए वुशुआंग अपने डैड से कह रहा होता है, पिताजी और बहन तुम दोनों को अपने डिसीजन लेने में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। और वो अपने मन में कह रहा होता है, घर परिवार ये वो अफसोस है जो कि मुझे अपने पिछले लाइफ में नहीं मिली, अब जबकि मैं जिंदा हूँ तो मुझे इसकी कदर करनी चाहिए। और ये कहते ही वुशुआंग कह रहा होता है, अगर ऐसा ही है तो मैं कभी भी नीचे नहीं झुकूंगा, मैं कभी भी हार नहीं मानूंगा, मैं कभी भी किन फैमिली को नीचे नहीं झुकने दूंगा। उसकी बात सुनते हुए वो दोनों काफी ज्यादा हैरान होते हैं। वुशुआंग अपने मन में कह रहा होता है, मैं असली किन वुशुआंग नहीं हूँ, मैं किसी से भी नहीं डरता और मुझे ये जो लाइफ मिली है मुझे इससे अच्छे से जीना होगा, मुझे कुछ भी करके आगे बढ़ना होगा। और ये कहते ही वो उन दोनों से कह रहा होता है, पिताजी और बहन, मैं थोड़ा सा थक गया हूँ तो मुझे आराम करना है। एंड इसी के साथ साथ ये जो एपिसोड है वो यहीं पर ही खत्म हो जाती है। अगर आप लोगों को ये एपिसोड अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।